पुष्पा मूवी का बहुत ही प्यारा सा गाना हमने सुन लिया है। सुनिधि चौहान की आवाज थी सामी सामी, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए फ्रेंड्स Sunday Funday शो में। जी हाँ, दूसरा घंटा जो है वो चल रहा है और मैंने थोड़ी देर पहले आपको वादा किया था कि बहुत ही स्पेशल गेस्ट के साथ आपकी मुलाकात कराने वाला हूँ फ्रेंड्स Sunday Funday के दूसरे घंटे में। घड़ी मिला लीजिए, बारह बजकर चालीस मिनट हो गया है टाइम और हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं बहुत ही स्पेशल गेस्ट है none other than Mr. Pradip Chopra, जो, अ, प्रोड्यूसर एंड राइटर हैं मूवी Before You Die की। वे इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। इस मूवी को लेके ढेर सारी बातें हमें करनी है। अ, प्रदीप सर, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है 91.9 FriendsFM पे।
Thank you, thank you so much.
बहुत अच्छा लग रहा है सर, आज आप हमारे स्टूडियो में आए हैं। मैं पूरे टीम को बधाई देना चाहूँगा। मुझे लगता है 2022 की one of the best movie में से एक है। अ, मैं लगता क्या है, है ही Before You Die. बहुत ही प्यारी सी मूवी, एक सिंपल मूवी बड़े अच्छे तरीके से लिखी गई और बड़े अच्छे तरीके से पिक्चराइज की गई है और इस मूवी में जो मैसेज दिया गया है लोगों के दिल को छू गई। कैसा रहा एक्सपीरियंस सर, आप कुछ अगर बताएं प्लीज।
देखिए, एक्सपीरियंस मुझे तो बहुत अच्छा लगा फिल्म बनाने के टाइम में। और आप, अ, बोले नहीं, मैं, मैंने फिल्म में काफ़ी एक्टिंग की है, फर्स्ट टाइम बड़ा <laughs> तो वो बहुत रिस्की प्रपोजल था, क्योंकि मुझे तो बचपन में जब स्कूल में था तो लोगों ने कहा कि भैया तुम्हारे एक्टिंग तुम्हारे बस का रोग नहीं है, तो तुम एक्टिंग करना ही मत।
जी, वो, वो मेरा दूसरा ही सवाल था सर। जी। <laughs>
आ, कुछ लोग पैदा होते हैं एक्टिंग करने के लिए, कुछ लोग होते हैं एक्टिंग नहीं करने के लिए, और तुम सेकंड कैटेगरी में हो।
सेकंड वाले में हो, अच्छा। <laughs>
तो लेकिन <clears throat> तो मैंने कहा कि भैया मैं बच्चों को बोलता हूँ कि ज़िंदगी में सबसे खुश, बड़ी खुशी तब मिलती है जब आप वो कुछ करें जो दूसरे ये सोचते हो आप नहीं कर सकते।
क्या बात, बिल्कुल सही कहा।
या और तो मैंने कहा कि अब मुझे एक एग्जाम्पल सेट करना है बच्चों के सामने कि मैं 70 बरस की उम्र में एक नई चीज़ कर सकता हूँ, तो तुम फिर it is never too late for anybody to start anything new.
हम्म।
ज़िंदगी में जो तुम्हारी ख्वाहिशें हैं, जो तुम्हारे अरमान हैं, जो तुम्हारी फैंटेसी है, उसको ज़रूर पैदा करो और उससे साहस लाओ। माने don't be scared.
जी।
और the best way to get over your fear is to do what you fear the most. So therefore never be scared of doing something or trying something new.
क्या बात,
Don't ma-, don't really, it doesn't really matter what's your age or where you are.
बिल्कुल सही बात की है। और जिस तरह से आपने इस किरदार को निभाया है, मैं आपको, अ, जैसे कि ऑफ एयर भी मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि, अ, लग ही नहीं रहा था सर कि आप पहली बार एक्टिंग कर रहे हैं। ऐसा लग रहा था कि एक टैलेंटेड एक्टर जो कई सालों से इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है वो एक्ट कर रहा है। सर कैसे कर लिया आपने? अ, आप, इसके लिए कुछ ट्रेनिंग हुई, कैसे हुआ?
नहीं, देखिए ऐसा है, मैं, मैं बच्चों को ये बताना चाहता हूँ, आपके सुनने वाले सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि देखिए मुझे, अ, जो मैंने जो भी स-, इसको करने के पहले ऑफ कोर्स मेरे को तैयारी तो करनी पड़ती, करनी थी।
डायरेक्टर ने काफी मदद की, कैसे हुआ?
तो मैं ऑनलाइन गया और ऑनलाइन you know मैंने कई वीडियो देखे जो एक्टिंग ट्रेनिंग के लिए ज़रूरत है, तो मुझे लेकिन कोई समझ नहीं आया। फिर मैंने हेलर्स अप्रोच एक देखा जो यूनाइटेड स्टेट्स के एक ट्रेनर है उनका है, और मुझे उनकी बात एकदम समझ में आ गई कि मैंने कहा ये अगर ये ट्रिक है अगर एक्टिंग करने का तो मैं कर लूँगा एक्टिंग।
हम्म। हम्म। वाह!
उन्होंने ये कहा कि आप अपने आप को उस इमोशंस में लाइए जो उस सिचुएशन में आपके आपके खुद के इंडिविजुअल इमोशन, दूसरों के इमोशन नहीं, आपके खुद के इमोशंस हैं, और उस इमोशंस में आप एक्ट करिए तो आपके बॉडी लैंग्वेज, आपके कहने का लहजा, आपके शब्द सब उस इमोशंस को एक्सप्रेस करेंगे और वही एक्टिंग वो है जो लगे ना एक्टिंग।
जी। हम्म। जी, क्या बात है!
तो तो
बिल्कुल सही कहा, एक्टिंग वो है जो लगे ना एक्टिंग, बिल्कुल सही कहा। सॉरी सर, हाँ बोलिए।
तो मुझे, मैं पहले दो तीन शॉट्स में मुझे थोड़ा सा हेजिटेशन था, फिर तो मुझे जब मैंने जाके स्क्रीन पे देखा मेरा एक्ट तो मुझे बहुत कॉन्फिडेंस आ गया। मैंने कहा मैं कर लूँगा, क्योंकि मुझे पहले डर था कि मैं ऐसा ना लगे कि लोगों को लगे कि मैं हंसी का पात्र तो नहीं हो जाऊं, लोगों को बोले कि क्या भाई प्रोड्यूसर साहब ने अपने आप को थोप दिया डायरेक्टर के ऊपर में एक्टिंग करने के लिए और एकदम ऐसी वाहियात एक्टिंग करी है।
हम्म। जी। जी।
लेकिन you know God's grace, मेरी एक्टिंग को सबने सराहा। अभी मैं मुंबई गया था तो मुझे तो तीन कास्टिंग डायरेक्टर ने कहा कि साहब आपके लिए एक रोल है, आपको करना हो तो हम आपको कास्ट कर सकते हैं।
अरे वाह! क्या बात है सर, क्या बात है। जी हाँ, बिल्कुल ऑफ एयर भी जब हमारी बातें हो रही थी, चारों ओर से सर पॉजिटिव रिस्पॉन्स ही जो है आपके लिए आया है। मूवी के लिए तो आया ही है माशाअल्लाह, लेकिन आपके आपके एक्टिंग को भी बहुत पसंद किया गया है। तो इसे लेकर और भी हम सवाल पूछेंगे आपसे, लेकिन मैं जानना चाहूँगा Before You Die की हम जब बातें कर रहे हैं, इस मूवी के सक्सेस की हम जब बातें कर रहे हैं, तो मुझे बताना चाहेंगे ये मूवी आपकी आपके आपके दिल के बहुत करीब है, आपने खुद लिखी है। कुछ अगर शेयर करें कैसे शुरुआत हुई थी Before You Die की?
देखिए मैं आ, मेरी मम्मी को लास्ट नौ महीने पहले टर्मिनल कैंसर हो गया था और जो उनका इलाज कर रहे थे पद्मश्री डॉक्टर चंडी जो टाटा मेडिकल हॉस्पिटल्स के डायरेक्टर हैं, उन्होंने कहा मिस्टर चोपड़ा मेरा सुझाव ये है कि आप कोई ट्रीटमेंट ना करें, क्योंकि ट्रीटमेंट करने से इनका कष्ट बढ़ेगा, उसके साइड इफ़ेक्ट्स होंगे और मुझे नहीं लगता कि ये बच पाएंगे क्योंकि वो ट्रीटमेंट कार नहीं चलेंगे। आप एक काम करिए, इनको घर ले जाइए और उनकी जो इच्छाएं बाकी हैं उनको इच्छाओं को पूरा करने के लिए आप चेष्टा करिए और लास्ट में जब इनको कोई पेन when होगा तो हम पेन when को कम करने की दवा दे देंगे।
जी।
लेकिन अगर और अगर ये मेरी माँ होती तो मैं भी यही करता। तो मैं आपको एडवाइस देता हूँ, आप मेरे को पता है कि आपके पास बहुत पैसे हैं और आप खर्चा कर सकते हैं, लेकिन मेरी एडवाइस है आप कुछ मत करिए। ये डिसीजन हमारे लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन हमने लिया और हम बहुत खुश हैं कि हमने वो लिया डिसीजन, क्योंकि मेरी माँ जो लास्ट नौ दस महीने वो ज़िंदा रही, वो उनके जीवन के स्वर्णिम समय था, क्योंकि हम लोग सब काम काज छोड़ के उनके साथ थे। उनकी जितनी इच्छाएँ बाकी थी जो उन्होंने कभी एक्सप्रेस नहीं की, उन्होंने एक्सप्रेस किया और हमने सारी इच्छाएँ को पूर्ण किया उनको। मेरे ख्याल में उनको इतना खुश मैंने पूरे जीवन में नहीं देखा।
हम्म।
तो मुझे बहुत संतोष है कि हमने सही काम किया और यही एक्सपीरियंस इस फ़िल्म के साथ मैं लोगों के साथ शेयर करना चाहता था कि भाई जब तुमको ये पता है कि ये ट्रीटमेंट आपको असर नहीं करेगा और ट्रीटमेंट के कारण उसकी, उसके कष्ट बढ़ेंगे और उनकी इनफैक्ट कई जगह तो लाइफ स्पैन कम हो जाती है, तो आप ये सब ना करें और आप उनको बस अपना जितना बचा कुचा जीवन है उसको बहुत अच्छे तरह से, माने मैं तो ये कहूँगा कि हर पल को ऐसे जिए जैसे आपके जीवन का वो सबसे महत्वपूर्ण, सबसे स्वर्णिम पल है।
हम्म, हम्म। क्या बात है, बिल्कुल सही कहा।
तो और ये हम पर सब पर लागू है, क्योंकि देखिए हम लोग टर्मिनल कैंसर की और टर्मिनल पेशेंट्स की बात करते हैं, पर हम भी टर्मिनली सिक हैं, क्योंकि जिसका जीवन हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है।
हम्म। बिल्कुल।
अब वो कोई छह महीने जिएगा, कोई साठ साल जिएगा, लेकिन मृत्यु तो निश्चित है।
बिल्कुल।
तो जब आपकी मृत्यु निश्चित है तो आपके पास टाइम फाइनाइट ही है, तो आप टाइम को वेस्ट ना करें, हर पल को अकाउंटेबल बनाएं, हर पल को ऐसे जिए जैसे कि वो आपके जीवन का लास्ट पल है।
हम्म, हम्म।
अगर है भी तो आपको कोई रिग्रेट नहीं होगा, क्योंकि आप सही तरह से जिंदगी जी रहे हैं।
बिल्कुल आपने सही कहा है और इन, इस मूवी को जब आप देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, एक, एक पॉजिटिविटी जो है आपके अंदर आएगी। प्रदीप सर हमारे साथ हैं, उनके साथ और भी बहुत सारे सवाल हैं, उनसे मुझे पूछने हैं बस थोड़ी ही देर में। आज हम एक बार फिर से बातें कर रहे हैं मूवी Before You Die की, जो, जो सक्सेस इस मूवी को मिल चुकी है, बॉक्स ऑफिस सक्सेस मिली है, लोगों को बहुत पसंद आई है। ये, ये सब कुछ लेकर बातें, कहाँ कहाँ पे ये मूवी की प्रीमियर हुई, कैसा रहा रिस्पॉन्स, पुनीत के बारे में हम जानेंगे, काव्या के बारे में जो लीड एक्टर एक्ट्रेस हैं इस मूवी के बारे में, सब कुछ हम जानेंगे थोड़ी देर में। लेकिन right here right now from the movie Before You Die, आप सभी के लिए बहुत ही प्यारा सा गाना एंजॉय कीजिए। आता हूं प्रदीप सर के लिए और भी बहुत सारे सवाल तैयार हैं। बहुत ही प्यारा सा गाना था Before You Die movie का गाना हमने सुना, त्रिशा चैटर्जी की आवाज़ थी। और इस वक्त हम फ्रेंड्स संडे फंडे के दूसरे घंटे में बातें कर रहे हैं मूवी Before You Die की। ये मूवी रिलीज हो चुकी है 18th of Feb को, लोगों को बहुत पसंद आ रही है। एक अच्छे मैसेज के साथ इस मूवी को, अ, किया है और इसे लेकर आए हैं iLEAD Films ने। और हमारे साथ इस वक्त none other than producer and writer and actor of this movie mister Pradip Chopra, जो हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। प्रदीप सर, बहुत अच्छा लग रहा है, मैं आपको बधाई देना चाहूँगा। साथ ही साथ thank you so much, इतने बिजी, अ, शेड्यूल में से आपने थोड़ा वक्त निकाला और हमारे स्टेशन में आ जाए। सर, जैसे कि इस गाने की अगर हम बातें करें, मैं थोड़ी देर पहले ही आपके साथ बातें कर रहा था, बहुत ही प्यारे तरीके से इस गाने को, साथिया गाने को गाया है त्रिशा ने। ये गाना इनको कैसे मिली, अगर कुछ बताएं, कैसे आपने इस हीरे को खोजा?
देखिए, ये गा, ये गाना हमने त्रिशा से गवाया था फॉर putting in the tracks.
जी।
और इस ये गाना फिर हमने पलक मुंजाल से भी गवाया, और पलक से, और पलक तो बहुत फेमस सिंगर है और हमने प्राय ऑलमोस्ट दस लाख रुपए दिए उसको, पलक को।
पलक से, ओके, क्या बात है। जी।
उसने पूरे के पूरे पैसे अपनी चैरिटी के लिए लिए, जो हॉस्पिटल बना रही है गरीब बच्चों के हार्ट ट्रीटमेंट के लिए, बहुत अच्छा काम कर रही है पलक, तो गजब का काम कर रही है।
ओके। जी।
लेकिन मुझे लगा दोनों गाने सुनने के बाद में कि पलक को कोई ब्रेक की ज़रूरत नहीं, पलक को सब जानते हैं, वो तो ऑलरेडी सेलिब्रिटी है, लेकिन त्रिशा को ज़रूरत है।
बिल्कुल।
त्रिशा इतने सालों से स्ट्रगल कर रही है कलकत्ते में और उसको एक ब्रेक चाहिए बॉम्बे की किसी फिल्म में गाना उसका आ जाए।
जी।
तो मैंने ये कंसिडरेशन सोचते हुए मैंने कहा हम लोग त्रिशा का गाना रखेंगे, त्रिशा को सेलिब्रिटी बनने का एक मौका देंगे, पलक तो सेलिब्रिटी है ऑलरेडी।
क्या बात, क्या बात।
तो हमने, क्योंकि हमारा देखिए इस फिल्म में बनाने में एक उद्देश्य ये भी था कि हम जो लोकल टैलेंट है, जो माने हमारे देश में इतने टैलेंट है, मैं तो इतने हीरे जवाहरात फैले हुए, उनको मौका नहीं मिलता, हम उनको मौका देना चाहते हैं।
जी।
देखिए इस फिल्म की जो हीरोइन है वो भी कलकत्ते की है, वो तो स्कूल स्कूल स्टूडेंट्स थी, लेकिन उस इतना टैलेंटेड लड़की है, आप फिल्म देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि she work, she has acted so well.
हम्म, हम्म। हम्म।
लड़का भी है वो भी टैलेंटेड है, उसको भी कोई मौका नहीं मिल रहा था, तो हमने दो, दोनों को मौका दिया और आज वो एकदम celebrity actor and actress star बन गए हैं।
हम्म।
तो हमारा ये ध्येय था कि हम ऐसे बच्चों को जो टैलेंटेड हैं, जिनको मौका नहीं मिल रहा है, उनको मौका दें। यही हमारी फिलोसफी है। आगे भी हम फिल्म बनाएंगे तो यही फिलोसफी को लेके चलेंगे।
बिल्कुल। और सर आपने थोड़ी देर पहले बताया कि और भी कुछ सिंगर्स हैं जिनको आपने मौका दिया है, जो नए हैं उनको आपने मौका दिया है, कुछ बताना चाहेंगे सर?
देखिए ऐसा है, बड़ी अजीब सी स्टोरी है कि दीपिका सामंत ने जो हमारा गाना है हम तेरे हम तेरे हो गए, उसका सैड वर्जन गाया। ये अचानक मैं होटल में गया बॉम्बे में और मेरा रूम तैयार नहीं था, तो मैं जाके रेस्टोरेंट में बैठ गया वेट करने के लिए।
जी, हाँ।
तो मैंने देखा एक लड़की वहाँ पे, बड़ी ऑर्डिनरी सी लड़की अपना गिटार और कोई साउंड ट्रैक में एडजस्ट कर रही है और साउंड चेक करने के लिए उसने एक अलाप लिया, तो वो अलाप जो है वो एकदम फ्लॉलेस था।
हम्म।
देखिए अलाप में अच्छे अच्छे जो सिंगर है वो गलती करते हैं तो उसमें कोई बीट वीट नहीं होती, तो इसलिए वो तो हाँ वो गलती हो जाती है, लेकिन इसके तो फ्लॉलेस था।
जी, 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 बिल्कुल सही कहा, हाँ, गलतियां होती हैं उसमें।
तो मैंने उस, उसको ऐसे थंब अप किया, उसके बाद वो आके बैठ गई, तो मैंने कहा मैं भी गाना गाता हूँ।
तो ये सर मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, ये क्या होटल में गाना गाती थी?
ये रेस्टोरेंट में रेस्टोरेंट में उस दिन के लिए गाना गाने आई थी ये, आ, पार्टियों में गाना गाती, मतलब एक तरह से बहुत ऑर्डिनरी स्ट्रीट सिंगर टाइप है।
रेस्टोरेंट में, रेस्ट, होटल के रेस्टोरेंट में गा-, ओके, ओके, हाँ। जी, जी, बोल सकते हैं जी, ओके, ओके।
तो आ, तो वो वहाँ पर उस दिन के लिए आई हुई थी। तो मैंने उसको कहा कि ये गाना तो मैंने भी गाया है, तो मैंने यूट्यूब से अपना गाना सुनाया, तो बोला आप अच्छा गाना गाते हैं। हम बोले कि आज शाम को अगर तुम हम लोग डुएट गाना गाएंगे।
हम्म।
तो उसने एक और गाना उसने बताया कि ये भी है, तो उसका मुखड़ा उसने गाया, तो मैंने अंतरा गा दिया।
तो उसके बाद आ, मैं बोला इसका गाना सुन के जाऊंगा मैं। तो हमारे डायरेक्टर साहब आगे बोले एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, चलिए मेरे साथ में।
जी।
मैंने कहा पाँच मिनट रुक जाइए, मैं कॉफ़ी पी के चलता हूँ। मैंने सवेरे से ब्रेकफास्ट नहीं किया, जस्ट जस्ट टाइम किल करने के लिए। और मैंने दीपिका को कहा तुम गाना सुनाओ, तो उसने कहा कोई है ही नहीं। तो मैंने कहा हम दो ग्राहक बैठे ना, तुम सुनाओ। उसने जब पहला गाना सुनाया तो बहुत अच्छा गाया। सेकंड जब सुनाया तो अब मेरे डायरेक्टर साहब मेरे को बोले देखिए आप हमेशा हमको बोलते हैं कि इस यूनिवर्स में कोई चीज़ रैंडम नहीं होती, ये कोई डिवाइन प्लान से हर चीज़ होती है।
हम्म।
तो ये अचानक आपका रूम नहीं मिलना, आपका यहाँ आना, ये इसका गाना सुनना, इसको पसंद करना, ये तो कोई डिवाइन प्लान है। हमारे एक फिल्म में एक सिचुएशन है जहाँ पे हम एक सैड वर्जन, हम सोचे थे सैड म्यूजिक डालेंगे, क्यों नहीं इसका गाना डाल देते।
जी।
मैंने कहा एकदम डाल दीजिए।
क्या बात!
उसको हमने कहा कि नेक्स्ट डे तुम आओ, तुम गाना गाओ, तो एकदम उछल पड़ी। उसने कहा बिल्कुल। नेक्स्ट डे हमने उसका गाना रिकॉर्ड किया। आपको मैं क्या बताऊं, जो रिकॉर्डिस्ट था, जो डायरेक्शन भी देता है सिंगरों को, उसने मेरे को कहा कि सर इस हीरो को कहाँ से खोज लाए, ये तो अच्छे अच्छे सिंगरों से अच्छा गाना गा रही है।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
मैंने कहा साहब ऐसे ही तो हमको खोजे नहीं, ऊपर वाले ने भेज दिया हमारे पास में। मैं आपको बताऊँ उसने इतना अच्छा गाना गाया और अब वो, उसने कहा मैं सर जब अपना YouTube में चैनल करती थी मेरे पास सौ लाइक्स आ जाते तो मैं बड़ी खुश हो जाती थी।
हम्म।
उसके दो दिन में उसके जो हमने जब music you know Zee music ने जब उसको लॉन्च किया गाने को, और जियो म्यूजिक को हमको बोला तो जियो म्यूजिक ने कहा कि बिल्कुल इसको भेजो हमको, हम लॉन्च करेंगे इसको।
जी। क्या बात है, क्या बात!
तो उसको जब लॉन्च किया टू डेज में दो लाख लोगों ने सुना उसको।
क्या बात है! बहुत खूब।
और अभी तक आप जाके देखेंगे दीपिका का गाना है सैड वर्जन ऑफ हम तेरे हम तेरे हो गए, मेरे ख्याल में चार पांच लाख व्यूज हैं उसके सारा कुछ मिला के, और वो रातों रात सिंगर बन गई।
बहुत।
और हम चाहते हैं कि भाई भगवान हमको इसी तरह के मौके देते रहा देते रहे कि हम इस तरह के बच्चों को जो टैलेंटेड हैं, जो कहीं छुपे हुए हैं, उनको हम लाइमलाइट में लाएं और उनका जीवन हमारे कारण सुखमय या जो वो डिजर्व करते हैं वो उनको मिले।
जी। देखिए, मौका मौका अ, तैयार कर देना आपका काम है, उसके बाद तो लक उनके ऊपर है, किस तरह से वो मेहनत करते हैं, किस तरह से वो आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल, ये इसके लिए भी मैं आपको काफ़ी बधाई देना चाहूँगा, आपकी तारीफ़ करना चाहूँगा, जिस तरह से आपने नए-नए टैलेंट को मौका दिया है मूवी Before You Die में, इसके लिए सब क्रेडिट जो है आपको जाता है, पूरे के पूरे आईलेट टीम को जाता है। सर और भी बहुत सारे सवाल हैं, थोड़ा-सा मैं जानना चाहूँगा इस मूवी की जो लोकेशंस हैं मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, जो ग्रीनरी दिखाई गई है, जिस तरह से इस मूवी की शूटिंग जो हुई है वो काफ़ी हटकर है और काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसके बारे में हम बातें करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं none other than Mr. Pradip Chopra, chairman of iLead. उनके साथ ढेर सारी बातें हो रही है, उन्हीं की मूवी जिसे उन्होंने लिखा है, एक्ट भी किया है और इस मूवी के प्रोड्यूसर भी हैं Before You Die. ढेर सारी बातें बस एक छोटे से ब्रेक के बाद, साथ रहिए।
Sunday, Sunday Funday.
On One BeyondWords.
एक बजकर दो मिनट हो गया है टाइम। नमस्कार, आदाब, सुस्वागतम कोलकाता। फ्रेंड्स संडे फंडे का ये दूसरा घंटा है और बस इस दूसरे घंटे में हम बातें कर रहे हैं none other than producer, actor and writer of the movie Before You Die, यानी कि Mr. Pradip Chopra के साथ। ये मूवी रिलीज हो चुकी है, 18th of Feb को रिलीज हुई है और वर्ल्ड कैंसर डे के दिन इसकी एक गाला प्रीमियर जो है वो कोलकाता में हुई थी और मैं भी उसे, उसे, उसे प्रीमियर का हिस्सा बना था और मैंने इस मूवी को देखी थी। बहुत ही प्यारी सी मूवी है और जो अभी आपने अभी गाना सुना ना, ए ज़िंदगी गले लगा ले, जिन बिल्कुल ज़िंदगी को गले लगाइए और जितना वक्त आपके पास है खुल कर जिए, यही चीज़ दिखाई गई है इस मूवी में। और इस मूवी की स्टोरी जो है वो अपने हाथों से दिल से लिखा है Mr. Pradip Chopra ने, जो आज हमारे स्पेशल गेस्ट हैं मेरे शो फ्रेंड्स संडे फंडे में। सर, जैसे कि मैं थोड़ी देर पहले जब आपके साथ बातें कर रहा था और मैंने लोकेशन के बारे में आपसे बातें की, आपने भी काफ़ी कुछ बताया, मैं चाहूँगा एक बार फिर से आप दोहरा दें। बहुत ही, बहुत ही अच्छे लोकेशन में इस मूवी की शूटिंग हुई है, कुछ सर बताना चाहेंगे कहाँ कहाँ शूट किया आप लोगों ने?
देखिए, मैं मैंने ऐसा है कि हमारे जितने फ़िल्म मेकर्स हैं उनके साथ बात भी होती है, मैंने उनको एक मैसेज भी देना चाहता हूँ कि जब हम जाके फॉरेन लोकेशन में शूट करते हैं, चाहे वो स्पेन हो, चाहे वो इटली हो, चाहे यूके हो। आज देखिए यूके में कम से कम हन- 100 हिंदुस्तानी मूवी हर साल बन रही है और बंगाल से भी कम से कम 20-25 मूवी वहाँ बन रही है।
बन रही है, बिल्कुल सही कहा। हम्म, हम्म।
और अ, अभी अफ्रीका में मूवी बनी, यहाँ बनी, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग दूसरे देशों के टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रमोट कर रहे हैं हिंदुस्तान में, या जो भी अगर फॉरेन में दिखाई जा रही तो वहाँ पे।
जी।
तो क्यों नहीं हम हमारे देश के टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रमोट करें? ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है फिल्म मेकर्स की कि हम अपने देश की चीज़ों को दिखाएं जो अच्छी है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमने दार्जिलिंग को पहली दफ़े इस तरह से दिखाया है जैसे किसी भी पुरानी फिल्म में नहीं दिखाया, क्योंकि अब हमारे पास ऐसे कैमरे हैं, ड्रोन हैं, ड्रोन में बहुत पावरफुल कैमरे लगे हुए हैं, तो ये पहले अवेलेबल नहीं थे तो दिखाना संभव भी नहीं था, लेकिन अब दिखाना संभव है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
तो मैंने जब दिखाया इसको और लोग जब फिल्म देखते हैं लोग, तो मैं ऐसा फर्स्ट रिएक्शन तो ये होता है कि ये है कहाँ? मैंने कहा भाई दार्जिलिंग है ये।
कहाँ की रखा गया? जी।
तो बोला साहब हमको तो ऐसे लगता है कि हम लोग अभी टिकट कटाएं और दार्जिलिंग चला जाए।
वाह।
वैसे ही हमने मुर्शिदाबाद को दिखाया, वैसे ही हमने कलकत्ते को दिखाया।
हम्म।
आप देखेंगे कलकत्ते का सेकंड हुगली ब्रिज में वो, अ, विक्टोरिया में जा रहे हैं और विक्टोरिया मेमोरियल हमने दिखाया।
हम्म। जी।
और उसके बाद लास्ट में पूजा का जो सीन है वो बहुत ही सुंदर सीन है पूजा का।
जी।
अब तो देखिए हमारी दुर्गा पूजा है जो वर्ल्ड हेरिटेज फेस्टिवल बन गई है इस साल से।
हम्म।
अ, दीदी ने कहा कि इसको बहुत जोर शोर से और कम से कम, अ, 15 दिन ये फेस्टिवल चलेगा, अ, पूजा का।
जी।
और हमारे जो दार्जिलिंग में भी है जो वर्ल्ड हेरिटेज प्रॉपर्टी है, जो टॉय ट्रेन, वो भी उन्होंने पूरा रिनोवेट करके आप देखेंगे इतनी सुंदर लग रही थी वो Toy train.
हम्म। जी। हम्म।
तो हम ये, और हमारी फिल्म जो है ये अमेरिका में शायद 18 मार्च को रिलीज होगी 50 हॉलों में, और उसके बाद में 5 हॉल में कनाडा में होगी और 4-5 हॉल में यूके में होगी।
ओके। वाओ!
अब आप ये सोचिए कि वहाँ के लोग जब ये दार्जिलिंग और ये मुर्शिदाबाद और ये you know पूजा और ये सब देखेंगे तो, तो वो लोग आना चाहेंगे, हिंदुस्तान आके आना चाहेंगे।
तो वे आना चाहेंगे, वो इंडिया आना चाहेंगे, राइट? जी। हुँ।
तो ये इनडायरेक्टली हम हमारे टूरिज्म को प्रमोट कर रहे हैं। तो टूरिज्म प्रमोट होने से यहाँ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, सरकार की रेवेन्यू बढ़ेगी और हमारा सॉफ्ट पावर भी होगा।
बिल्कुल।
Because अगर समझ लीजिए कोई आता है, आप किसी से चाहते कोई आके बंगाल में इन्वेस्ट करे तो पहले तो एज ए टूरिस्ट आएगा, देखेगा, दोस्त बनाएगा और उसको लगेगा कि हाँ भाई ये इन्वेस्ट करने लायक जगह है, दो चार विजिट करेगा, उसके बाद इन्वेस्ट करेगा।
हुँ। जी।
तो उसको लाने के लिए हमारे पास साधन क्या है? उनके लाने के लिए साधन है कि भैया तुम पहले एक बार आके देख तो सही, एक बार देख हमारा हम है क्या।
आओ घूमो आकर, हाँ, घूमो। जी। जी, बिल्कुल सही।
तो ये काम ये फिल्म करेगी।
हुँ, और वो काम काफ़ी अच्छे तरीके से इस मूवी ने की है। आप जब देखेंगे इस मूवी में लोकेशंस जो दिखाए गए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। और जैसे कि अवार्ड्स की बातें करें sir LIFFT India awards है 2022 में 5 अवार्ड्स मिले सर और और भी बहुत सारे अवार्ड्स मिले, इन सब अवार्ड्स के लिए बधाई देना चाहूँगा।
पांच अवार्ड्स मिले।
तो ये ये कहाँ-कहाँ स कहाँ-कहाँ से अवार्ड्स मिले कुछ अगर बताएँ?
Thank you.
बहुत सारे फ़िल्म फेस्टिवल्स में ये मूवी जा चुकी है।
देखिए देखिए हमारी जो फिल्म है भाई आप देख रहे हैं, आज ही अखबार में था कि बर्लिन फिल्म फेस्टिवल चालू हो गया है। हमारी फिल्म जो है बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में भी एडमिट हो गई है।
जी। वाओ! क्या बात!
हम लोग भी, हमारी फिल्म भी बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में दिखाई जाएगी।
हुँ, हुँ।
और ये जो हमको अवार्ड मिला ये एकदम समझिए एकदम बेस्ट, माने सही अवार्ड मैं कहूँगा मिला, क्योंकि ये मिला डेब्यू एक्टिंग के लिए पुनीत को, उसने बहुत अच्छी एक्टिंग की।
जी। जी। बिल्कुल।
ये मिला you know playback singer Jubin Nautiyal को, उसने बड़ा अच्छा गाना गाया, उसका तो गाना ट्रेंडिंग है और मेरे ख्याल में मैंने 4 करोड़ लोगों ने सुना है उसका गाना।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
आ, ये मिला you know art direction के लिए, तो आर्ट डायरेक्शन आप देखेंगे बहुत अच्छा आर्ट डायरेक्शन है।
हुँ।
और ये मिला सिनेमेटोग्राफी के लिए, तो सिनेमेटोग्राफी तो आप आपने देख ली, सिनेमेटोग्राफी गजब की सिनेमेटोग्राफी है।
बहुत खूब, बहुत गज़ब की है, बिल्कुल।
और एक अवार्ड हमको मिला इस कॉन्सेप्ट के लिए कि यूनिक कॉन्सेप्ट है कि आपने जो दिखाया है इस तरह की कहानी किसी ने लिखी नहीं पास्ट में, ये कोई दूसरी मूवी किसी भी जगह से कॉपी नहीं है।
हुँ, हुँ।
कैंसर पेशेंट को लेकर तो बहुत सारी मूवियाँ बनी हैं, लेकिन किसी में इस तरह का कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप एक किताब लीजिए और उसमें विश देखिए और फिर आप उस विश को पूरा करिए।
बहुत सारी हुई है, जी।
ये कॉन्सेप्ट में अभी तक ना तो हॉलीवुड में फिल्म बनी ना बॉलीवुड में फिल्म बनी है।
जी।
तो ये एक यूनिक कॉन्सेप्ट है, इसके लिए भी हमको अवार्ड मिला।
बिल्कुल सर, ये किताब वाली बात मैं करना चाहूँगा, ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी कि अ, अगर इस तरह की कुछ एक अ, कुछ ख़्वाहिश जो होती है ख़्वाहिश जो होती है उनको अगर लिख लिया जाए, उनको एक-एक करके पूरा किया जाए, ऐ ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता है। लोग चाहें तो लास्ट के वक़्त में जब उनको पता है कि इस तरह का कुछ है तो वे अगर पूरी करें, तो सामने वाले को काफ़ी अच्छा लगेगा, बचे हुए समय में काफ़ी अच्छा रहेगा। कुछ कहना चाहेंगे? ये काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट है जो आपने दिखाया है इस मूवी में।
नहीं देखिए, ये हमने एक्चुअली कॉन्सेप्ट आया क्योंकि ये हमने किया मेरी माँ के साथ।
ओके।
उनको उस पेंडेमिक के बड़े बड़ी मुश्किल वक्त में उनकी एक इच्छा रह गई थी कि उनको हम हम अमेरिका ले गए, उनको दुबई ले गए, उनको हम जर्मनी ले गए, यूरोप ले गए। उनकी एक इच्छा थी सिंगापुर जाने की, तो हम इस मौके में जहाँ पर वीज़ा की प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम, कई झमेले थे उस टाइम में, लेकिन वो जो बीच में हमको वक्त मिला फर्स्ट वेव और सेकेंड वेव के बीच में जहाँ पर सब चीज़ खुल गई थी, उस टाइम हम उनको सिंगापुर भी ले गए और उनको लास्ट इच्छा थी कि हम सिंगापुर में देखूं, उनको दिखा दिया हमने।
जी। जी। क्या बात!
तो इसके अलावा उनकी जितनी इच्छा थी कि मुझे ये खाना है, इससे मिलना है, इसको ये देना है, इसको ये करना है, वो सारी उनकी इच्छाएं हमने पूरी कर दी और उनको इतना प्यार, इतना अटेंशन, इतना इम्पोर्टेंट फील कराया कि मुझे नहीं लगता वो एकदम आश्चर्य करती थी कि तुम लोग इतना हम मेरे लिए क्यों कर रहे हो।
जी।
मैंने कहा नहीं बस ऐसे ही कर रहे हैं, क्योंकि उनको हमने बताया नहीं लास्ट तक कि उनको कैंसर है, कि हमको बताना नहीं था।
ओके।
और दो डॉक्टर ने कहा था कि आप बता दीजिए, लेकिन मैं नहीं, मैंने कहा ज़बरदस्ती बता के कोई फ़ायदा नहीं, उनको कोई वैल्यू एडिशन होगा नहीं, अननेसेसरी वो टेंस हो जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं। हमने बताया नहीं, हमने कहा हाँ ठीक है अभी पेंडेमिक है इसलिए हमारे पास टाइम है, इसलिए आपके साथ गुजार रहे हैं। हमने घुमा फिरा के उनको नहीं बता, मान उनको बताया नहीं, लेकिन उनकी सारी इच्छाएं पूरी कर दी हमने।
क्या बात! हुँ, हुँ। बहुत खूब सर, आज वे हमें देख रही होंगी और हम सबको आशीर्वाद दे रही होंगी और उनकी जितनी इच्छाएँ थी वो सब पूरी हुई और यही दिखाया गया है इस मूवी में भी, Before You Die में। ज़रूर इस मूवी को देखिए, थिएटर में इस मूवी को आप देख सकते हैं और एंजॉय कीजिए। काफ़ी अच्छी मूवी है, आपको बहुत पसंद आएगी। इसे लिखा है अ, मिस्टर Pradip Chopra ने, जो आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और भी बहुत सारे सवाल हैं उनसे पूछना है। One thirty thirty one things to do, उन्होंने अपनी एक बुक भी अ, रिलीज़ की थी, लॉन्च की थी। इसके बारे में हम जानेंगे बस एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप सभी के लिए छोटा सा ब्रेक है, साथ रहिए।
91.9 Friends FM frequency किससे मेरी तू सुनता रहे। तू जो बोले मैं सुनूं, मैं जो बोलूं तू सुनता रहे। बातें तेरी मैं सुनूं, इससे मेरी तू सुनता रहे। होना है मिलके 24/7 लाइव, घर हो या ऑफिस हो या ऑन the drive, frequency है ये फ्रेंड्स की। 91.9 Friends FM, frequency Friends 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 की।
Friends Sunday Funday brought to you in association with.
তবে হয়ে যাক একটু মজা। লাইফে স্টাইলে মজা নাও, লাইফে মজার মজা নাও, জেনি জেনি জীবনের মজা নাও।
Jenny Jenny mouth freshener.
Sunday, Sunday Funday. Sunday, Sunday Funday. Sunday, Sunday Funday. Sunday, Sunday Funday.
With Animesh.
और देखते ही देखते आप सभी के लिए फ्रेंड्स संडे फंडे का तीसरा घंटा जो है वो चालू हो चुका है। बहुत ही स्पेशल तरीके से आज हम शो फ्रेंड्स संडे फंडे को कर रहे हैं। जी हाँ, दूसरे घंटे से ही हमारे साथ जुड़े हुए none other than producer, writer and actor of the movie Before You Die Mister Pradip Chopra, जो चेयरमैन ऑफ आईलिड भी हैं और उनके साथ हमारी बातें हो रही है। काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि आईलिड फिल्म्स लेकर आए हैं Before You Die, जो एक बॉक्स ऑफिस सक्सेस इस मूवी को मिल चुकी है, लोगों को बहुत पसंद आ रही है और दिल से इस मूवी की स्टोरी जो है प्रदीप सर ने लिखी है। ऑफ एयर बहुत सारी बातें उन्होंने बताई इस मूवी के बारे में, वो सब कुछ है, अ, मैंने सुन लिया है। कुछ चीज़ें आपके साथ हम ऑन एयर भी शेयर करना चाहेंगे। मैं बता दूं इस वक्त ऑन एयर आप मुझे और प्रदीप सर को सुन रहे हैं, साथ ही साथ फ्रेंड्स एफएम के फेसबुक पेज और फ्रेंड्स एफएम के यूट्यूब पर, फ्रेंड्स एफएम के Twitch पर भी बिल्कुल मैं और हम लाइव हैं। ओके प्रदीप सर, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अ, तीसरा घंटा शुरू हो चुका है और हम आप जानना चाहेंगे इस मूवी के ट्रेलर लॉन्च के दौरान आपने अपनी एक बुक, नई बुक को भी लॉन्च किया था, 131 things to do before you die. Sir इसके बारे में कुछ बताएं सर।
देखिए क्या है कि हम माने अवेयरनेस के अभाव में ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें भूल जाते करना, और जब समय आता जाने का तब हमको रिग्रेट्स रहता है कि हमने ये नहीं किया, काश हम ये करते, काश वो करते।
हम्म। ये नहीं किया, वो नहीं किया। जी।
तो मैंने कहा कि मैं एक किताब लिखूं मेरे खुद के एक्सपीरियंस के ऊपर बेस करके कि आपको ज़िंदगी में जो आपके टेस्ट के अनुसार आपको क्या भी है तो आप क्या कर सकते, आपको क्या करना ज़रूरी है। तो मैंने उसमें लोकेशंस, जो हिस्टोरिकल लोकेशंस हैं जो आपको देखनी चाहिए, जो पेंटिंग्स हैं, मास्टरपीसेस जो आपको देखनी चाहिए, या जो वर्ल्ड क्लास रेस्टोरेंट्स हैं जो मैंने अपने आप में एक यूनिक है, जहाँ पर अगर आप जाएं तो आपको एक, एक दिन चाहे एक बार ही जाएं, लेकिन वो आपको एक्सपीरियंस एक, एक अजब ही एक्सपीरियंस होगा।
जी। हम्म। जी।
या इस तरह की कोई जर्नीज है, ट्रेन जर्नी हो, चाहे कोई गाना हो ऐसा जो आपको सुनना बहुत ज़रूरी है, तो इस तरह की चीज़ों को मैंने कम से कम पंद्रह बारह तेरह कैटेगरीज में मैंने चुन चुन के आठ दस जो कैटेगरी जो एक सौ तीस जो एक सौ इकतीस है वो एक्चुअली एक सौ तीस फिर एक मैंने ऐड कर दिया, तो वो आप जाके आप एक्सपीरियंस करिए।
जी। हम्म।
तो मुझे लगता है कि वो अगर आपने एक्सपीरियंस कर लिया तो आपको ऐसे जाने के टाइम को लगेगा आपने भरपूर ज़िंदगी जी ली, आपको कुछ बचा नहीं, आपने एटलीस्ट और लोगों के कंपैरिजन में आपने अपनी ज़िंदगी बहुत मीनिंगफुल तरीके से जी और आपके कोई रिग्रेट नहीं है, मतलब आपने पूरी तरह से अपनी ज़िंदगी जी ली, आपको कुछ छूटा नहीं है आपका।
क्या बात! जी।
तो ये हिसाब से मैंने रिसर्च कर लीजिए या अपने एक्सपीरियंस कर लीजिए, क्योंकि दूसरे व्यक्तियों के पास इतना पढ़ने का, इतना रिसर्च करने का टाइम नहीं है, लोगों के पास पता भी नहीं है।
जी।
तो मैंने कहा कंपाइल करके दे दो, अगर आपको कभी ऐसा लगे कि भाई अब हमको, हमारे पास जीवन कम है या कोई ऐसी है कि भाई नहीं अब हम हम इस टाइम में हमको ये करना ज़रूरी है, तो आप उसको शुरू कर लीजिए। It can also act like a bucket list कि ये मुझे जाने के पहले ये सब करना है मुझे।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
और अगर आपकी कोई ऐसी है कि भाई आपके पास छः महीने हैं, एक साल दो साल है, तो आप 130 में से तेरह करिए, बीस करिए, कुछ भी करिए।
जी।
हाँ
बिल्कुल और अ, मैंने इस बुक को खुद पढ़ी है और मैं बता दूँ कि मेरी डॉटर है जो सिर्फ़ और सिर्फ़ 6 साल की है, उन्होंने भी इस बुक को पढ़ लिया है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें ये क्या है, ये क्या है करके उन्होंने मुझसे पूछा और मैंने उनको बहुत सारी चीज़ें बताई, तो हम दोनों ने मिलके बहुत सारे पार्ट इस मूवी के प इस बुक के पढ़े हैं और मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बहुत सारे इन्फॉर्मेशन जो हैं आपको मिल जाएँगे और जी, वक़्त कम हो या फिर आप अगर कहीं जाने की प्लान कर रहे हो, कहीं घूमने की प्लान कर रहे हो, कोई पेंटिंग मोनालिसा की पेंटिंग अगर आप देखना चाहते हैं, सब कुछ इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस बुक में मिल जाएँगे, यानी कि 131 things to do before you die. वैसे इस वक्त हम मूवी की बातें कर रहे हैं, जो मूवी काफ़ी अच्छी चल रही है, लोगों को पसंद आ रही है, 18th of Feb को रिलीज़ हुई है। सर मैं जानना चाहूँगा, अगर हम नए इन टैलेंट की बातें करें, पुनीत की बातें करें, पुनीत राज शर्मा की बातें करें या काव्या की बातें करें, इनको कैसे ढूंढ के आपने निकाला? क्या आपने ऑडिशन की थी या फिर ये भी किसी आपने खुद देखा, आपने आपने देखा कि इनके अंदर टैलेंट है, इनको आपने मौका दिया? इन इन दोनों को कैसे ढूंढा आपने?
देखिए, काव्या मेरे कॉलेज में आई थी और मैंने उसको एक सिचुएशन दी और मैंने कहा तुम एक्ट करो। उसे पता नहीं था कि मैंने क्या मिलने वाला है, और उसने विद इन फाइव मिनट्स वो एक्ट करके मुझे दिखाया।
हुँ,
उस एक्ट में उसकी आंखों से आंसू आ गए और एकदम नेचुरल एक्टिंग कर रही थी। तो मैंने उसको पूछा, मैंने कहा यार ये तुम्हारे आंखों से आंसू कैसे आ गए, मैंने तुमने तो ग्लिसरीन भी यूज़ नहीं किया और इतनी जल्दी तुम वो इनएक्ट कर ली, माने तुम्हारे इमोशंस हो गए, तुम्हारे एक्चुअली नेचुरल आंसू निकल गए।
हुँ, हुँ।
उसने कहा हाँ। तो मैंने कहा कि she will do the job very well.
क्या बात, क्या बात।
And Puneet के बारे में जो है वो मैंने पुनीत का आ, कुछ उसने पहले कुछ एक्ट किया था, उसके मैंने वीडियो भेजे थे उसने, और वैसे उसका पर्सनालिटी उसकी बहुत अच्छी है, is very handsome and very good looking और ये है।
hmm, राइट।
और उसको भी हमने आ, थोड़ा सा ऑडिशन किया उसका और हमने देखा कि फिर वो सूटेबल है और उसके पास टाइम भी था, तो क्योंकि हर टाइम टाइम भी नहीं रहता है।
हम्म,
तो उसके पहले हमने उसके दो तीन जन और जो ऑल्टरनेटिव थे उनके पास टाइम नहीं था, तो फिर हमने कहा कि ये फिट भी कर रहा है कैरेक्टर में और टैलेंटेड भी है और टाइम भी है।
हम्म,
सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि टाइम है हमारे शेड्यूल के अनुसार, तो फिर हमने उसको सिलेक्ट कर लिया।
हम्म, जी। बिल्कुल, और ये डिसीजन जो है मुझे लगता है कि बिल्कुल सही रहा है। ये जोड़ी जो है इस वक्त लोगों को बहुत पसंद आ रही है, ये जोड़ी यानी काव्या और पुनीत की जोड़ी। ज़रूर देखिए मूवी Before You Die. और भी बहुत सारे सवाल हैं, इस वक्त प्रदीप सर एक खुलासा कर रहे हैं कि उनकी Before You Die 2 जो है वो भी स्क्रिप्ट जो है वो तैयार है। ये सब लेकर बातें होगी, लेकिन सर बताइए गाने की भी थोड़ी सी बातें करें। हमने थोड़ी देर पहले तिशा की बातें की, जुबिन नौटियाल का गाना जो है वो भी लोगों को बहुत पसंद आया, इसके बारे में अगर कुछ शॉर्ट में कहते जाएं सर।
देखिए, जुबिन नौटियाल तो बहुत अच्छा, बहुत पॉपुलर सिंगर है, उसके खुद का चैनल है, उसमें चैनल में 40 मिलियन सब्सक्राइबर है, तो उसके बारे में तो कुछ मैं बोल नहीं सकता उसका तो।
जी। हैं।
और मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि हमारे जो म्यूजिक कंपोजर हैं और लिरिसिस्ट हैं, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है।
हम्म।
मतलब he has done a wonderful job. दोनों कलकत्ते के हैं।
हम्म।
और अगेन मैं लोग, मैंने सारा मेरा पूरी टीम में जितने मेंबर थे सब कलकत्ते के लोग थे और उनको काम नहीं मिलता है।
हम्म।
मतलब आप स्थिति ये है आज बंगाली फिल्म इंडस्ट्री की कि 50% लोगों के लिए काम है, 50% लोगों के लिए काम नहीं है।
नहीं है।
तो अगर आप बंगाली फिल्म इंडस्ट्री को हिंदी फिल्म के लिए यूज़ करें और यहाँ पर अगर हिंदी फिल्में बनाएं जिनकी रीच बहुत लंबी है, फॉरेन में भी है, तो हम बंगाल को एक फिल्म, देखिए बंगाल की 100 बरस पहले जब इंडियन फिल्म इंडस्ट्री शुरू हुई तो बंगाल से सर बी एन सरकार ने न्यू थिएटर्स में किया। आप देखिए जो आपके आज भी जो नाम करे हुए जो फिल्म मेकर्स हैं वो सारे बंगाली के से गए हुए हैं, बंगाली है, चाहे वो बिमल रॉय हों, चाहे वो you know फिल्मालय स्टूडियोज के मुखर्जी बंधु हैं या जो भी है, सब कलकत्ते से गए हुए थे।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो अगर वापस हम कलकत्ते की फिल्म इंडस्ट्री को, अब हिंदी फिल्म बननी बंद हो गई, लेकिन अगर यहाँ हिंदी फिल्म वापस बनने लगे, वो सक्सेसफुल हो जाए, तो हम बंगाली या लोकल माने कलकत्ते की फिल्म इंडस्ट्री को हम ऊपर ले जा सकते हैं और सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट का अपॉर्चुनिटी मिलेगा।
बिल्कुल आपने सही कहा। ये ये सब बातें मुझे लगता है कि जो लोग इस वक्त इस इंटरव्यू को सुन रहे हैं उनको थोड़ा सा सोचना चाहिए। और भी बहुत सारे सवाल हैं उनसे पूछना है, प्रदीप सर से बातें होगी बस थोड़ी देर में, लेकिन उससे पहले जुबिन नौटियाल की आवाज़ में हम तेरे हो गए आप सभी के लिए चार का वार अब होता है आप सभी के लिए शुरू।
चार कवार, चार कवार फ्रेंड्स, चार कवार, चार कवार फ्रेंड्स।
डाई और ये मूवी जो है लोगों को बहुत पसंद आ रही है। लास्ट वीक ही 18th of Feb को ये movie release हुई और लोगों को बहुत पसंद आ रही है। अगर आपने इस मूवी को अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ देखिए, बहुत ही प्यारी सी मूवी है। इस मूवी में पुनीत राज और काव्या कश-, कश्यप जो है एक साथ नजर आ रहे हैं और नए नए टैलेंट को मौका जो है दिया है मिस्टर Pradip Chopra ने, जो प्रोड्यूसर, राइटर एंड एक्टर हैं। इन्होंने एक्ट भी किया है इस मूवी में और इनके एक्टिंग की जितनी हम तारीफ करें उतनी कम है। आपको लगेगा ही नहीं कि पहली बार वे किसी मूवी में कोई किरदार जो है वो निभा रहे हैं। iLEAD Films लेकर आए हैं Before You Die और प्रदीप सर हमारे साथ पिछले एक घंटे से थे। वक्त जो है कैसे बीत गया समझ ही में नहीं आया। बहुत सारी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी, अच्छी अच्छी बातें हमारे साथ की। सर जैसे कि ऑफ एयर आपने बताया Before You Die 2 की भी तैयारी जो है वो शुरू हो चुकी है, इसके बारे में प्लीज़ थोड़ा सा खुलासा FriendsFM पे कर दीजिए।
देखिए, हमारे देश में 5.5 लाख लोगों की मृत्यु होती है हर साल क्योंकि उनको ऑर्गन नहीं मिलते हैं।
जी।
और अगर 5% ऐसे लोग जो मृत्यु के समय जिनके ब्रेन डेड है, वो अगर अपना ऑर्गन कमिट कर दें मृत्यु के बाद जो उसके उनके कोई काम के नहीं है, तो ये सारे साढ़े पाँच लाख लोगों की जानें बच सकती है।
जी। हम्म, हम्म।
देखिए, ये शॉर्टेज हिंदुस्तान में है, in spite of the fact कि यहाँ पर हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, फॉरेन कंट्रीज में ये शॉर्टेज है नहीं।
हम्म।
और मेरे खुद के पार्टनर हार्ट ट्रांसप्लांट के लिए उनको जर्मनी जाना पड़ा, क्योंकि जर्मनी में ऑर्गन देने वाला था और यहाँ नहीं था।
क्या कारण है सर यहाँ पे इस तरह की इस
यहाँ पे क्या है, लोगों के सुपरस्टिशन, लोगों की जो धार्मिक मान्यताएं, रूढ़िवादिताएं, ये हमारी जंजीरें जो है जो हमको जकड़े हुए हैं।
हम्म।
और हम और कई बार तो ऐसे भी हुआ है कि लोगों ने प्लेज कर दिया अपने ऑर्गन लाइफ में, लेकिन उनके रिश्तेदारों ने उनको लेने नहीं दिया।
हम्म।
ये आम बात है, माने लोग प्लेज कर देते हैं, उसके बाद रिश्तेदार लेने नहीं देते। ये जो माने जो माने जो रूढ़ियां हैं और ये ये जो you know अंधविश्वास है कि साहब मेरा मैंने अगर ये दे दिया तो मैं अगले जन्म में ये ऑर्गन नहीं होगा, मैंने ये सब नॉनसेंस है, इसके कारण हम लोग देते नहीं है।
हम्म। हम्म, जी।
इसके कंपैरिजन में ये देखिए, मेरे एक बहुत अच्छे मित्र जिसकी दोनों किडनियां फेल हो गई थी, उसने Facebook में लिखा कि मुझे किडनी चाहिए, मेरा ब्लड ग्रुप ये है, मुझे ये प्रॉब्लम है, ये है, फलाना है। एक लड़की कहीं से आके जो टोटली स्ट्रेंजर थी, जिससे कोई ना लेना ना देना, और वो लड़की ने को कोई पैसे नहीं लिए, आके अपनी किडनी डोनेट कर दी। मन ये अमेरिका की बात है।
ये आप फॉरेन की बातें कर रहे हैं, अमेरिका की बात है, ओके।
तो माने उनका इतना लार्ज, वो तो जिंदा जिंदा थी, वो जिंदा उसने किडनी दे दी।
जिंदा ने दे दिया, यहाँ तो मरे हुए लोग ने दे नहीं देते।
हम लोग मरने के बाद नहीं देते, जो कि हमारे ऑर्गन कोई काम के नहीं। बनिस्बत कि आप ये सोचिए कि आपके मरने के बाद भी अगर आपके ऑर्गन किसी दूसरे के शरीर में है तो आपका part of your life is still, आप जिंदा हैं, आप क्यों नहीं दे रहे हैं?
आप जिंदा ही हैं, आप जिंदा हैं, करेक्ट।
और आप एक व्यक्ति अपने ऑर्गन से तेरह आदमियों को बचा सकता है, और अगर आप समझिए, और उस आदमी के ऊपर में और दस लाइफ डिपेंडेंट है।
ओके।
समझिए घर में जो अर्निंग मेंबर है उसकी डेथ हो जाए तो उसके बच्चे, बीबी, उनके और एम्प्लॉय, उनके नौकर चाकर सब इफेक्ट करेंगे।
हम्म। जी।
आपने एक आदमी को नहीं बचाया, आपने दस आदमी को बचाया पूरा एक ऑर्गन, और तेरह आप आदमी को बचा सकते, एक सौ तीस आदमियों की जिंदगी आप सुधार सकते हैं आपके सिर्फ एक निर्णय से कि आप ऑर्गन दे रहे हैं जो आपके कोई काम के नहीं।
हम्म। आपके एक डिसीजन पे है। जी। हम्म।
ये इसको लेके हम Before You Die part two बना रहे हैं।
पार्ट 2 बनने वाली है, यानी कि पार्ट 1 के सक्सेस के बाद पार्ट 2 का हम सभी को इंतजार जो है वो रहेगा। जाते जाते Pradeep sir, thank you so much हमारे स्टूडियो में आने के लिए, बहुत अच्छा लगा, एक सरप्राइज आपने भी दिया, आप आए हमारे स्टूडियो में। सर कुछ कहते जाइए जो दर्शक आपको सुन रहे हैं, लिसनर सुन रहे हैं।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि देखिए, आजकल फिल्में एक सप्ताह या दो सप्ताह से ज़्यादा रहती नहीं है, और ये फिल्म जो Before You Die, ये आप अपने टीवी में और ओटीटी में उतना एंजॉय नहीं कर सकेंगे जितना कि आप बड़े पर्दे पर कर सकेंगे, क्योंकि जो इसमें सीन है, जो शॉट्स है वो आप कभी उसको छोटे पर्दे में एंजॉय नहीं कर सकते।
बिल्कुल सही कहा जी।
तो मैं यही आपसे कहना चाहूँगा कि आप आज ही जाके इसको फिल्म को थिएटर में देखिए, because अगर ये चली गई फिल्म तो फिर आप वंचित रह जाएंगे, दोबारा ये आने की कब आएगी नहीं आएगी पता नहीं है। और ओटीटी में मुझे नहीं लगता कि ये फिल्म में हमने जो मेहनत की है उसका जस्टिफ-, जस्टिफिकेशन होगा जब आप ओटीटी में देखेंगे। ओटीटी में आएगी, लेकिन मुझे लगता है कि आप जाके इसको थिएटर में देखिए, सराउंड साउंड या डॉल्बी एटमॉस साउंड सुनिए और वो, अ, बड़े पर्दे में सेवेंटी एम एम और में जाके देखिए।
बिल्कुल, बिल्कुल, आपको काफ़ी अच्छी लगेगी ये मूवी। प्लीज़ जाकर आप Before You Die movie को देख सकते हैं, थिएटर में जाके देखिए। 18th Feb को ये Movie release हुई है और बहुत ही प्यारी सी मूवी है, आपको बहुत अच्छी लगेगी। जी हाँ, वक्त जब कम रहता है तो हमें क्या-क्या करना चाहिए। अगर आपके किसी, अ, किसी लव्ड वन को कुछ अगर हुआ है और आप उनके साथ, अ, आप देख रहे हैं, आपको क्या करना है उस समय, ये सब, अ, सवालों के जवाब जो है आपको इस मूवी में मिल जाएंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से इस मूवी को लिखा है, एक्ट किया है और इस मूवी के प्रोड्यूसर भी हैं Pradip Chopra ने, जो आज हमारे साथ हमारे स्पेशल गेस्ट बने। प्रदीप सर, बहुत बहुत, अ, शुक्रिया हमारे studio में आने के लिए, बहुत अच्छा लगा।
Thank you, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए, बुलाते रहिएगा इस तरह।
बहुत अच्छा लगा। बिल्कुल सर, आप आते रहिए और इसी तरह से हम सबको मोटिवेट करते रहिए। Thank you so much. पूरे टीम iLEAD की पूरी टीम को मैं बधाई देना चाहूँगा। Thank you so much. अभी के लिए एक और प्यारा सा गाना आप सभी के लिए, एंजॉय कीजिए।
चार का वार, चार का वार फ्रेंड्स, चार का वार।